Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? बस बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmaceutics में जो हम लोग पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form, है ना, different types of dosage form पढ़ रहे थे, जिसके अंदर हमारा चल रहा है टॉपिक liquid oral preparation, जिसके अंदर हम लोगों ने सॉल्यूशन, सॉल्यूशन ही है सब कुछ। इसके अंदर हर एक चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन ही बोलते हैं। Elixir is also a solution. इसके अंदर उन्होंने सिरप को पढ़ लिया था, अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, elixir. बेटा पुराने दो इससे रिलेटेड जो टॉपिक है वो पक्के से रिवाइज कर लेना, चीजें आगे आराम से इजीली समझते हुई आती जाएंगी। अब elixir क्या होता है, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है elixir और सिरप में। अगर हम इसको यहाँ बात करें तो, तो बहुत छोटा सा डिफरेंस है। elixir क्या होता है, elixirs are sweetened, एक मीठे, है ना, स्वीटेंड मतलब मीठे, हाइड्रो, पानी तो सिरप में भी था, एक चीज एक्स्ट्रा आ जाती है अल्कोहलिक, है ना, वाटर एंड अल्कोहल। यहां पे साथ साथ में क्या रहता है, अल्कोहल कंपलसरी रहेगा। तो ये क्या कहलाते हैं, elixir. elixir का एक्चुअली क्या है, अगर इसका इंग्लिश में मीनिंग देखने जाओगे, जैसे कि बॉल का मतलब गेंद होती है, इस तरह अगर इसकी मीनिंग देखने जाओगे तो elixir का मतलब होता है अमृत, है ना, एक ऐसी चीज जो जान डाल दे, जादुई चीज, है ना। तो इसलिए पुराने टाइम पे था वाटर अल्कोहल से मिला करके मेडिसिन बनती थी, तो इसमें अल्कोहल भी होता था, तो काफी फायदेमंद होता था ये। तो तब से फिर इसका नाम क्या पड़ने लगा, elixir पड़ने लगा है, ठीक है। अब समझते हैं इसको। हाइड्रो अल्कोहलिक है, लिक्विड फॉर ओरल यूज, है ना, ओरल यूज मतलब माउथ के थ्रू लिया जाएगा। Typically alcohol and water are used as solvent. Alcohol और वाटर को हम लोग एज अ सॉल्वेंट यूज करते हैं when the drug will not dissolve in water alone. जब जो ड्रग है पानी में केवल डिसॉल्व ना हो, मतलब पानी में डिसॉल्व ही नहीं हो रहा, तो हम वाटर और पानी के मिक्सचर को लेकर के फिर ड्रग को डिसॉल्व करते हैं, तो इजिली ड्रग हमारा डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। In addition to active drug, active drug के अलावा they usually contain flavouring, active drug के अलावा, है ना, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट एपीआई, उसके अलावा इसके अंदर क्या क्या होता है, इस सॉल्वेंट के अंदर फ्लेवरिंग एजेंट डाल देते हैं, कलरिंग एजेंट डाल देते हैं, जिससे कि क्या है, improve patient acceptance. Patient acceptance का मतलब है खुशबू लगे, कलर अच्छा लगे, तो पेशेंट को लगे कि हाँ दवा है, चलो, और दिख भी अच्छी रही है तो मैं इसको खा लेता हूं, ऐसा नहीं कि देखकर खराब लगे, कड़वी है, मन ही ना करे। तो पेशेंट एक्सेप्टेंस का मतलब क्या होता है, अपने आप में एक बड़ा टॉपिक भी है ये। पेशेंट एक्सेप्टेंस मतलब पेशेंट उसको एक्सेप्ट करे कि हाँ ये दवाई है और मैं खाऊंगा तो मेरे लिए, मेरे को अच्छी भी लगनी चाहिए दवाई। दवाई कड़वी लगती है तो खाने का मन नहीं करता है, ठीक है ना। डेफिनेशन की बात करें elixir की, तो अगर यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया उठा लें, फोर्टीन्थ कौन सा एडिशन है ये, टेन और सॉरी फाइव सिक्स सेवन, सेवनटीन एडिशन है अपने पास ये। एलिक्सिर्स को डिफाइन किया गया है elixirs एज क्लियर, क्लियर होते हैं, आर पार दिखाई पड़ता है, स्वीटेंड मीठे होते हैं, हाइड्रो अल्कोहलिक होते हैं, पानी और अल्कोहल होते हैं, लिक्विड इंटेंडेड फॉर जो बने होते हैं ओरल यूज के लिए, है ना, मुंह से पीने के लिए, जिनके अंदर containing flavouring substance, flavouring agent होते हैं, एक्टिव मेडिकल एजेंट्स होते हैं, साथ साथ में क्या होते हैं, एक्टिव मेडिकल एजेंट्स, यानी कि जो हमको मेनली ठीक करते हैं।
Their primary solvents are alcohol and water. बेटा यही तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है। Elixir में जो प्राइमरी सॉल्वेंट होता है, मेन सॉल्वेंट क्या है, पानी और अल्कोहल को मिला करके यूज करते हैं। और साथ साथ में हम लोग कई बार ग्लिसरीन, सॉर्बिटोल और सिरप को भी हम लोग कई बार क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। अब सिरप का मतलब समझ गए हो, सिंपल सिरप, चीनी पानी, चीनी पानी, याद आया, ओके ठीक है। तो कई बार सिरप का भी हम लोग एडिशन कर लेते हैं एज एन एडिशनल सॉल्वेंट और स्वीटनिंग एजेंट का हम लोग कई बार इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। They are prepared by simple solution और admixture of the several ingredient. या तो ये सिंपली सिंपल सोल्यूशन, सोल्यूशन जैसे बनाते हैं, एक सॉल्वेंट लिया, सॉल्यूट डाल दिया, तैयार हो गया, या फिर साथ साथ में हम लोग एडमिक्सचर, कई सारी चीजें इसके अंदर ऐड करते हैं। They are used either as vehicle, या तो हम इसका इस्तेमाल एज ए व्हीकल, व्हीकल क्या होते हैं, फेस, जिसके अंदर चीजों को डिसॉल्व करवाया जाता है, और for the therapeutic effect of the medicinal substance that they contain, या फिर हम इसको एज अ थेरेपेटिक इफेक्ट के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और थेरेपेटिक इफेक्ट कौन देगा, जो मेडिसिनल सब्सटेंस इसके अंदर डिसॉल्व हो रखा है, ठीक है ना। तो मेनली क्या है, पानी और अल्कोहल। सिरप सिंपली क्या था, चीनी पानी, चीनी पानी, ये क्या है, पानी और अल्कोहल से मिलकर के जो बनेगा वो क्या होगा, elixir होगा। वहां केवल पानी और चीनी था, उसके अंदर हम लोग एपीआई, यानी कि सिंपल सी अगर बात समझे हम लोग, बाकी सारी चीजें हटा दें तो सिरप को कैसे समझोगे, मेडिकेटेड सिरप की बात कर रहा हूं यहां पर मैं। इसके अंदर क्या होगा, वाटर प्लस अपना शुगर और plus API, active pharm, active pharmaceutical ingredient. और अगर मैं elixir की बात कर लूं तो यहां पर क्या हो जाएगा, water plus alcohol plus API. तो डिफरेंस साफ साफ दिख रहा है सिरप और elixir का। डिफरेंस क्लियर रखेंगे तो सारी चीजें क्लियर रहेंगी, डिफरेंस अगर क्लियर नहीं रखेंगे तो चीजों को समझने में दिक्कत आएगी बेटा, ध्यान रखना, ठीक है। एडवांटेज क्या है, ठीक है, elixir containing 10-12% alcohol और सेल्फ प्रिजर्वेटिव। अब अगर कम से कम इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर अभी हम देखेंगे 4 या 5% से लेकर के 40% तक अल्कोहल रहता है, तो जिन elixir में कम से कम 10 से 12% अल्कोहल है वो सेल्फ प्रिजर्वेटिव, उनके अंदर प्रिजर्वेटिव की जरूरत हमको नहीं पड़ती है, ठीक है। Easily prepared by simple solution, जैसे सिंपल सोल्यूशन तैयार होते हैं उसी तरीके से हम लोग इसको सिंपली प्रिपेयर कर सकते हैं। Has stable characteristics compare to syrup, ये स्टेबल होते हैं क्योंकि सिरप में केवल पानी है, यहां अल्कोहल भी है। Better able to maintain both water soluble and alcohol soluble component in solution, इसके अंदर वाटर और अल्कोहल सॉल्युबल दोनों कंपोनेंट मिक्स कर सकते हैं हम लोग, सिरप में ऐसा नहीं कर सकते थे।
Easily administered in patient having problem of swallowing solid dosage form, ठीक है, जिन पेशेंट्स को सॉलिड Dosage form लेने में दिक्कत है, निगलने में दिक्कत है, उनको हम इजीली ये दे सकते हैं। यूज्ड एज व्हीकल, व्हीकल की तरह इस्तेमाल होता है। टेस्ट मास्कर, टेस्ट को जो कड़वे टेस्ट होते हैं उनको छुपाने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज क्या है? Less, less effective than syrup in masking taste. Syrup में मिठास होती है, मीठा होता है, तो जितना अच्छा कड़वेपन को सिरप छुपा सकता है या कड़वेपन को ढक लेता है, है ना, उतना अच्छा ये नहीं छुपा पाता है मास्किंग, ठीक है। Contain alcohol can be vicious to children, इसके अंदर अल्कोहल होता है तो ये बच्चों के लिए थोड़ा सा नुकसानदायक है। प्लस वो लोग जिनको अल्कोहल मना है, जिनको दारू नहीं पीनी है या डॉक्टर ने मना कर दिया कि आपको अल्कोहल नहीं लेनी है, उस केस में ये नुकसानदायक है। Because they contain volatile material it must be stored in air tight screw jar, avoid their escape. अब इसके अंदर वोलेटाइल मटेरियल्स भी होते हैं, तो इसलिए हमको इनको स्क्रू टाइट, हमेशा टाइट ढक्कन हमेशा कसा रहे, अदरवाइज जो वोलेटाइल मटेरियल है वो तो उसके अंदर से उड़ जाएगा। Needed to keep away from source of ignition, ठीक है ना। अब अल्कोहल है, अल्कोहल में बहुत जल्दी आग लगती है तो उसे गर्मी से दूर रखना पड़ता है। एडिक्शन, लत लग सकती है, लोग सुना होगा कुछ लोग ना, लोग होते हैं सिरप लेते पी जाते पूरा नशा करने के लिए, तो एडिक्शन लग सकता है। लिवर स्क्लेरोसिस, क्योंकि अल्कोहल होता है तो लिवर स्क्लेरोसिस की प्रॉब्लम हो सकती है। सेडेशन हो सकता है, सेडेशन समझते हो ना, नींद जैसा आना, डिजीनेस, चक्कर आ सकते हैं। Large amount of alcohol cause burning sensation of the tongue, अगर अल्कोहल की मात्रा ज्यादा है, 30-40% तक है, तो जीभ में जलन भी हो सकती है। तो ये सारे इसके क्या है, डिसएडवांटेज हैं। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। अब एक आ सकता है what is the difference between syrup and elixir. तो सबसे बड़ा डिफरेंस बेटा, और ये तुम्हारा कहीं ना कहीं क्वेश्चन भी है, alcohol is not necessary component. Alcohol डाल सकते हैं बट जरूरी नहीं है। यहां पर बिना अल्कोहल के elixir बनेगा ही नहीं, ठीक है ना, नेसेसरी। मोर स्वीट, ज्यादा स्वीट होता है ये, लेस स्वीट होता है compare to syrup, compare to elixir. More viscous than elixir, ज्यादा गाढ़ा होता है, ये उतना ज्यादा गाढ़ा नहीं होता है। हाई कंसंट्रेशन ऑफ शुगर, यहाँ शुगर का कंसंट्रेशन ज्यादा है क्योंकि स्वीट ज्यादा है तो कंसंट्रेशन भी ज्यादा होगा। लेस प्रोपोर्शन ऑफ शुगर, क्योंकि उसके अंदर मिठास तो होती नहीं है तो उतना शुगर नहीं होता है। ये कम स्टेबल है, ये मोर स्टेबल है, जैसे मैंने बताया इसके अंदर अल्कोहल है तो ये ज्यादा स्टेबल है। Difficult to formulate than elixir, इसको प्रिपेयर करने में थोड़ी दिक्कत है, ये इजीली प्रिपेयर हो जाता है, यहाँ पे हीट वीट करना पड़ता है, तमाम चीजें होती हैं, ये सिंपली सॉल्यूशन की तरह बन जाता है। More effective in masking the taste, taste को मास्क करना, मास्क करना मतलब कड़वे, जो कड़वा टेस्ट होता है ना उसको छुपा लेना, उसमें जो अपना ये होता है क्या कहते हैं सिरप होता है, ये ज्यादा बेटर काम करते हैं, ये उतना अच्छा काम नहीं करते हैं। May not be clear formulation, यहां पर क्या हो सकता है कि ऐसा हो सकता है कि सॉल्यूशन मेरा क्लियर ना बने, मतलब जैसे सिरप देखा हो ना गाढ़ा गाढ़ा से रहता है, वो कई बार क्या होता है क्लियर नहीं बनते हैं, लेकिन जो elixir होगा मेरा वो क्या होता है एकदम क्लियर कट सॉल्यूशन बनता है, एकदम क्लियर रहता है, ठीक है।
पूरा बनकर तैयार हो जाता है। Sucrose syrup can not be used for diabetic patient, obviously बात है, जिनके अंदर सक्रोज है, चीनी है, उनको हम डायबिटीज पेशेंट को नहीं दे सकते ऐसा सिरप, ठीक है। If used, but if used exercise care, ठीक है, यहाँ पर सिंपल इतना, okay, can be use for diabetic patient easily, यहाँ सिंपल इतना रखो, इस लाइन को हटा दो। यहाँ हम डायबिटिक को नहीं दे सकते, यहाँ पर हम डायबिटिक पेशेंट को दे सकते हैं। तो देखो बेटा, ये एक क्वेश्चन तुम्हारा जो मैं मार्क कर रहा हूँ, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये। डायबिटीज पेशेंट को क्या दिया जा सकता है? सिरप, elixir, ठीक है, ध्यान रखें हम उसको elixir देंगे, एक तरह का, ठीक है ना, सोल्यूशन ही है। मेडिकल, मेड, जो मेडिसिन है सिरप में भी होंगी, मेडिसिन इसमें भी होंगी, लेकिन जो elixir की फॉर्म में तैयार किए जाएंगे वो ज्यादा बेटर है डायबिटीज के लिए। क्लियर है? अब टाइप्स ऑफ एलिक्सिर्स की बात करें, जिस तरह सिरप थे हमारे पास, तो यहाँ पर एक नॉन मेडिकेटेड एलिक्सिर्स है और एक मेडिकेटेड एलिक्सिर्स है, तो क्या अंतर है दोनों में? ठीक है, तो नॉन मेडिकेटेड का मतलब क्या है, हमने अल्कोहल और पानी को मिला करके अपना तैयार कर लिया, लेकिन उसके अंदर किसी भी टाइप की मेडिसिन या एपीआई नहीं डाली है, उसके अंदर स्वीटनिंग एजेंट, फ्लेवरिंग एजेंट वगैरह डाल डोल के तैयार कर लिया है, लेकिन किसी भी तरह का एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को नहीं डाला है। ये सिंपल होते हैं, नो थेरेपेटिक एजेंट, इसके अंदर कोई भी थेरेपेटिक एजेंट नहीं है, एपीआई नहीं है। थेरेपेटिक एजेंट का मतलब एपीआई, एपीआई समझते हो ना, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, या एपीआई कोई हम लोग क्या बोलते हैं, मेडिसिन, कोई केमिकल, केमिकल, ठीक है ना, medicine may only contain alcohol, sweetening agent, colouring agent. इसके अंदर केवल क्या रहेगा, पानी, अल्कोहल, स्वीटनिंग एजेंट और कलरिंग एजेंट रहते हैं। केवल हम इसका एक तरह का प्रिपेयर करके रख लेते हैं, जरूरत पड़ने पे कहीं पे इस्तेमाल कर लेंगे। सेल्फ प्रिजर्वेटिव होते हैं क्योंकि इसके अंदर अल्कोहल है, को खुद ही अपने आप को प्रिजर्व करके रखते हैं। इसका यूज क्या है, क्यों बनाया हमने, इसके अंदर दवाई है ही नहीं तो इसका इस्तेमाल क्या है? फिर इस्तेमाल ये है, they are used purely as diluting agent. Dilute समझते हो ना कि हमने मान लो कोई चीज तैयार कर ली, हमारा एक elixir तैयार हो गया, मान लो ये है कितना 70 एम एल का तैयार हुआ। अब हमें क्या चाहिए, 100 एम एल चाहिए तो 30 एम एल और डालना है, तो हम जो सिंपल ये नॉन मेडिकेटेड है इसको जाकर ला करके यहाँ ऐड कर लेंगे तो 70 से 100 हो जाएगा। इसका काम सिंपल ये होता है डाइल्यूट करने के लिए। डाइल्यूटिंग समझते हो, क्लियर है। सॉल्वेंट्स फॉर ड्रग्स, ड्रग्स के लिए सॉल्वेंट ऑब्वियसली बात है, जितने ड्रग्स हैं हम लोग घोलेंगे किसमें, elixir में तो घोलेंगे, तो ये अगर सिंपल जो हमने तैयार करके रख लिया फ्यूचर के लिए तो वो सॉल्वेंट की तरह इस्तेमाल करता है। ओके, अब आगे क्या बोल रहा है, कंटेनिंग अप्रोक्सीमेटली 25% अल्कोहल, इसके अंदर लगभग 25% अल्कोहल होता है। एग्जांपल क्या है, simple elixir, iso alcoholic elixir, low alcohol elixir. ठीक है, अब जो लो अल्कोहल elixir है उसके अंदर कंटेनिंग 8 से 10% अल्कोहल होता है, और हाई अल्कोहलिक elixir के अंदर कंटेनिंग 75 से 78% अल्कोहल, यानी कि जो हमारा नॉन मेडिकेटेड elixir है उसको हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, एक हमारे पास क्या है, सिंपल elixir, दूसरा क्या है लो अल्कोहलिक elixir, तीसरा क्या है हाई अल्कोहलिक elixir. तो तीन कैटेगरी में हम नॉन मेडिकेटेड को डिवाइड कर सकते हैं, कितना कितना परसेंट अल्कोहल रहेगा ये दिमाग में रखना है। एग्जाम्पल क्या है इसका, जो नॉन मेडिकेटेड क्या है, aromatic elixir, iso alcoholic elixir, ये सिंपल से क्या है मेरे पास एग्जाम्पल है इसके। अब मेडिकेटेड तो कुछ नहीं करना, हमने जो यहां पर ये नॉन मेडिकेटेड elixir तैयार किए ना, इसके अंदर केवल क्या डाल देंगे, मेडिसिन डाल देंगे। डालते ही क्या बन जाएगा, मेडिकेटेड elixir. सिंपल, ज्यादा कुछ नहीं, बस हमने कैटेगरी है ना, जब मान लो मैं कह रहा हूं मैं अपनी मेडिसिन तैयार कर रहा हूं, मैं कहूं भैया वो ले आओ, नॉन मेडिकेटेड elixir ले आओ, तो अब स्पेसिफाई है, अच्छा एक वाला elixir उठा के लेके आना है जिसके अंदर दवाई मौजूद नहीं है, ठीक है, तो नाम दिए गए हैं। अब मेडिकेटेड में क्या है, medicated elixirs are solutions of active ingredients. ये वो सॉल्यूशंस हैं जिसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स यानी कि एपीआई मौजूद है, dissolved in water and alcohol and an alcohol along with other excipient such as preservative. और साथ साथ में इनके अलावा कुछ और चीजें भी हो सकती हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सीपिएंट, जैसे कि प्रिजर्वेटिव है, कलरिंग एजेंट है, फ्लेवरिंग एजेंट है, तमाम चीजें भी इसमें हो सकती हैं। Example, antihistaminic elixir used against allergy, इसके अंदर क्या रहेगा, क्लोरफेनिरामाइन, मेन जो हमारा केमिकल एजेंट होता है यानी कि एपीआई होता है, कौन है, क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट elixir, ठीक है, यूएसपी, या डाइफिनहाइड्रामाइन एचसीएल elixir. तो मेन केमिकल एजेंट इसके अंदर ये हो जाएगा। Sedative and hypnotic elixir, sedative induce drowsiness and hypnotic induce sleep, ये तो पता ही हम लोगों को। पेडियाट्रिक क्लोरल हाइड्रेट elixir बच्चों के लिए बनाया जाता है, बच्चा इससे क्या है, सो जाए और सोता रहे। कई बार जरूरत होती है कि बच्चे परेशान ज्यादा होते हैं, बीमारी प्रॉब्लम होती है, तो ये सेडेटिव और हिप्नोटिक elixir दिए जाते हैं जिससे कि बच्चा क्या है, सोता रहता है लंबे समय तक। एक्सपेक्टोरेंट जो कफ को बाहर निकालेगा, use to facilitate productive cough, जो प्रोडक्टिव कफ है यानी कि जो बलगम आता है उसको बाहर फैसिलिटेट, बाहर निकालने में हेल्प करता है। कफ विद स्पुटम, स्पुटम पता ना, जो गाढ़ा गाढ़ा सा निकलता है, ठीक है। टर्पिन हाइड्रेट elixir इसका एग्जांपल आ गया। मिसलेनियस और भी कुछ है, एस्टामिनोफिन, पैरासीटामोल बुखार के लिए दिया जाता है, which are used as analgesic, दर्द और बुखार में दिया जाता है। तो तमाम एग्जांपल है, कोई दो याद कर लोगे, ठीक है ना। तो मेडिकेटेड elixir का मतलब सिंपल उसके अंदर क्या है, सिंपल यहां पे कुछ ना याद करो, एक बात समझ में आ गई, अल्कोहल और पानी और साथ साथ में क्या होगी हमारी मेडिसिन भी होगा। बाद बाकी कलरिंग फ्लेवरिंग एजेंट स्वाद अनुसार डाल लेंगे, ठीक है। सब्जी में बोलते हैं ना, खाना बना रहे हो कि हाँ नमक स्वाद अनुसार डाल लो, तो <laughs> स्वाद अनुसार बच्चे को देना है तो कौन सा कलरिंग एजेंट फ्लेवरिंग एजेंट है ना, बड़े को देना है तो एक बार को कल, कलर नहीं भी पड़ेगा तो भी चल जाएगा, क्योंकि बड़े को पता है कि मेरे को ठीक होना है। बच्चे को कलर अट्रैक्ट करते हैं, तो बच्चों वाले सिरप में इसलिए स्पेशली कलरफुल बनाए जाते हैं।
ओके, आगे आते हैं, ठीक है। तो कुछ नहीं है, बात समझ में आ गई। elixir में स्पेशली क्या अल्कोहल का सारा खेल है यहाँ पर। अब क्या क्या कंपोनेंट है elixir के, तो अगर हम बात करें तो प्यूरिफाइड वाटर होता है और अल्कोहल होते हैं, ये तो हम सबको पता है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार आ सकता है कि what are the components of elixir, तो क्या क्या उसका, देखो अल्कोहल और वाटर तो कंपलसरी हो गए, उसके अलावा बहुत सारी चीजें जो हम ऐड करते हैं स्वाद अनुसार। स्वाद अनुसार मतलब सिचुएशन ऑफ द elixir, किस हिसाब से हमको उसे बनाना है, ठीक है। तो purified water and alcohol are main component of the elixir, ठीक है। The alcohol concentration is greater than 10% VV, however in some preparation the concentration of alcohol may greater than 40%, है ना, लगभग 10% वीवी, मतलब वीवी का मतलब क्या होगा, 10 एम एल अल्कोहल और तो 90 एम एल क्या होगा, पानी होगा, ठीक है ना। जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू होता है उसमें ग्राम ग्राम होता है, इसमें वॉल्यूम वॉल्यूम होगा। ओके, पॉलीऑल को सॉल्वेंट, कुछ और को सॉल्वेंट होते हैं जैसे कि प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, ग्लिसरॉल, ये एक्स्ट्रा सॉल्वेंट होते हैं जो कई बार हम लोग ऐड करते हैं जरूरत के अकॉर्डिंग। कुछ प्रिजर्वेटिव, अगर मेरे पास क्या है 4%, 10%, मतलब लगभग 7-8% की रेंज में अगर अल्कोहल है तो वो अल्कोहल कई बार सेल्फ प्रिजर्वेटिव की तरह बिहेव नहीं कर पाती है। या कई बार क्या होता है हमारा आ, ऐसा है जो तैयार हुआ है elixir, उसके अंदर किसी खास तरह के माइक्रोब्स होने की संभावना ज्यादा है अल्कोहल होने के बावजूद। ऐसी सिचुएशन में हम लोग प्रिजर्वेटिव का यूज करते हैं। तो क्या कह रहा है, elixir containing more than 20% of alcohol are usually self preserving. 20% से ऊपर है तो वो खुद ही अपने आप को प्रिजर्व कर लेते हैं, माइक्रोब को ग्रो होने नहीं देंगे। And do not require the addition of an anti microbial agent, आमतौर पे नॉर्मली जनरली, ठीक है। अगर 20% से नीचे अल्कोहल है तो हमें प्रिजर्वेटिव की जरूरत कई बार पड़ जाती है। The commonly used preservative are double strength chloroform, जो प्रिजर्वेटिव है कौन सा हो गया, double strength chloroform, benzoic acid, methyl ester and para hydroxy benzoic acid, ठीक है ना, ये नाम याद रख लेंगे। Sweetening agent, less concentration is required as compare to syrup. Sweetening agent वही सारे इस्तेमाल होते हैं, लेकिन जितना हम लोग सिरप में यूज करते हैं उतनी मात्रा में यहां इस्तेमाल नहीं करेंगे। फ्लेवर्स एंड कलर्स, फ्लेवर स्वाद के लिए, कलर देखने के लिए अट्रैक्टिव लगे। जैसे मैंने बताया कि कलर की जरूरत ज्यादातर बच्चों के सिरप में होती है, क्योंकि बच्चा कलर देख के अट्रैक्ट होता है, फिर दवाई आराम से पी लेता है। All pharmaceutical elixirs contain flavours and colour, लगभग सभी में ही फ्लेवर्स और कलर्स पाए जाते हैं। To increase the palatability, palatability मतलब उसका स्वाद बढ़ाया जा सके, खाया जा सके, पिया जा सके। And enhance the aesthetic quality of the formulation. Aesthetic मतलब देख के लगे कि हाँ यार इतना बढ़िया लग रहा है, ये तो मेरे को ठीक कर ही देगा, एक फीलिंग आ रही है, ठीक है, एस्थेटिक। हाँ यही होता है ना, हम लोग जब जाते हैं पहाड़ों में, है ना, जंगलों में, है ना, अपने शहर से निकल करके, तो क्या लगता है कितना अच्छा है, आसपास गार्डन सा है, अरे ऐसे मौसम में तो हम अपने आप ही ठीक हो जाएंगे। तो दैट इज एस्थेटिक, जो सुकून दे। ओके, एग्जाम्पल, Black currant syrup in chloral elixir, ठीक है, और compound orange spirits with glycerol in phenobarbital elixir. तो नाम दे दिया है किसके अंदर, क्लोरल elixir के अंदर ब्लैक क्यूरेंट और compound orange spirit with glycerol in phenobarbital elixir, ठीक है ना। कुछ एग्जांपल दे दिए फ्लेवर्स और कलर्स के। अब आगे आते हैं मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। एक जनरल मेथड की हम बात करेंगे कि इस तरह से हम लोग इसको प्रिपेयर करते हैं। तो वैसे बड़ा सिंपल ही है, सबको पता है। क्या लेंगे, रॉ कंपाउंड लेंगे, पानी अल्कोहल लेंगे, मिला देंगे, फिर इंग्रेडिएंट्स वगैरह डाल देंगे, तमाम चीज़ें नॉर्मल होती हैं, ठीक है। आगे आते हैं, simple dissolve the water soluble ingredients in the part of water. थोड़ा सा पानी ले लेंगे, उसके अंदर जो जो पानी में डिजॉल्व हो जा हो सकता है उसको डिजॉल्व करवा दिया, अलग कर दिया। ये लो एक कंटेनर ये तैयार हो गया। And add water and add the water add and dissolve the sucrose in it. और इसमें थोड़ा सा हम लोग क्या डाल देंगे, सक्रोज भी डाल देंगे मीठे के लिए, ठीक है। Dissolve the other ingredients in alcohol. ये बीकर ए हो गया, ये बीकर बी ले लिया। कुछ कंपोनेंट लेंगे जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं उसको हम लोग अल्कोहल में डिसॉल्व कर लेंगे। ये अल्कोहल है। Concentration of alcohol should be 5 to 40% to make clear solution. Clear solution रहने के लिए हम लोग अल्कोहल का कंसंट्रेशन की रेंज क्या रखेंगे, 5 से 40% स्वाद अनुसार। स्वाद अनुसार नहीं होगा, अकॉर्डिंग आईपी है ना, अपनी जिस, जिसके अकॉर्डिंग बना रहे हैं, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग बना रहे हैं या यूएसपी के अकॉर्डिंग बना रहे हैं। स्वाद अनुसार नहीं कर देना, यहाँ पे लिख के आया ना एग्जाम में, सर ने तो कहा था स्वाद अनुसार, अकॉर्डिंग आईपी या यूएसपी या बीपी, जिसके अकॉर्डिंग बनाई जा रहा है। ओके, आईपी लिख देना अपना, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग ज्यादातर दवाइयां बनती हैं अपनी। The aqueous solution is then added to the alcoholic solution. ये जो एक्वा सोल्यूशन है इसको फिर हम लोग अल्कोहलिक सोल्यूशन में मिला देंगे विद कांस्टेंट स्टीयरिंग। मिलाते जाएंगे, हिलाते जाएंगे, मिलाते जाएंगे, हिलाते जाएंगे, ठीक है। And make up the volume with the solvent और vehicle specified in the formulation. और फाइनली जब इन दोनों को मिला दिया तो मान लो मेरे को कितना चाहिए था, ये यहाँ पे मैंने कितना लिया था, ये 50 एम एल था सपोज, और ये भी कितना था, 50 एम एल था, लेकिन जब मैंने यहाँ मिलाया तो 90 एम एल रह गया। यस, होता है कई बार पानी आने होता है, कुछ उड़ जाता है, अल्कोहल है कुछ उड़ गया, तो बाकी 10 एम एल है उसको हम लोग क्या करेंगे, साफ साफ कह रहा है जो सॉल्वेंट है या व्हीकल है उसको उसमें ऐड करके जो हमने नॉन मेडिकेटेड बनाए थे उसको मिला करके उसको पूरा 100 एम एल बना देंगे, ठीक है, क्लियर है ना। सक्रोज इंक्रीजेज विस्कोसिटी, सक्रोज डालने से क्या होता है, विस्कोसिटी इंक्रीज कर जाती है, but decrease the solubility properties of water and so must be added after primary solution has been carried out. हमने उसमें सिरप में भी देखा था, सक्रोज जो होता है, मीठापन जो होता है, वो सॉल्युबिलिटी को डिक्रीज करता है पानी की। तो हम पहले सारी चीजें उसके अंदर घोल लेते हैं पानी में, फिर सक्रोज को आखिरी में मिलाते हैं। A high alcoholic content is maintained during preparation. Alcoholic content थोड़ा हाई रखा जाता है by adding aqueous phase to the alcoholic solution. Alcoholic concentration थोड़ा सा क्या रखते हैं, ज्यादा रखते हैं ड्यूरिंग प्रिपरेशन, प्रिपरेशन के दौरान by adding aqueous phase to the alcoholic solution, ठीक है ना। तो Okay, elixir should be brilliantly clear. जो elixir हमारा तैयार होगा वो क्या होगा, एकदम ब्रिलियंटली क्लियर, मतलब एकदम स्पष्ट, सॉल्वेंट जैसा एकदम क्लियर होना चाहिए, आर पार दिखना चाहिए उसमें। एंड देयरफॉर स्ट्रेन्ड और फिल्टर्ड, इसीलिए हम उसको लास्ट बनने के बाद क्या करते हैं, स्ट्रेन मतलब ले करके निचोड़ करके पूरा क्लियर सोल्यूशन बाहर निकालते हैं या फिल्टर करते हैं। If necessary subject to clarifying action, और अगर जरूरत है तो क्लैरिफाइंग प्रोसेस होती है कुछ, वो करते हैं हम लोग, of purified talc and siliceous earth, ठीक है। क्लैरिफाइंग एक्शन के लिए हम लोग क्या चाहिए होता है, टॉक या सिलिशियस अर्थ की हेल्प से हम लोग उसको क्या करते हैं, क्लियर करते हैं। अब ये प्रोसेस है कि किस तरह से करते हैं वो अभी हमको यहाँ पर नहीं पढ़ना है। तो ये एक हमारे पास क्या है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, जनरल मेथड ऑफ प्रिपरेशन हमारे पास आ जाती है कि किस तरह से हम इसको तैयार करते हैं। ये स्टेप क्या, ये स्टेप क्या, पहले पानी इन दोनों को अलग अलग बीकर लिया, मिक्स कर लिया, ठीक है। फिर हमने क्या कर दिया इसमें, फिर आगे वैसे तो पहला स्टेप दूसरा स्टेप मिक्स कर दिया, फिर हम उसको क्लियर कर लेंगे, खेल खत्म हो गया। बीच में एक्स्ट्रा बातें बता दी हैं कि सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है सक्रोज के मिलाने से, तो हम पहले बिना सक्रोज के चीज़ों को घोल लेंगे, तो बीच में एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा कर दिया। अदरवाइज सिंपल क्या, एक बीकर ये, एक बीकर ये, दोनों को मिला दिया, कम पड़ गया पानी तो व्हीकल मिला दिया, उसके बाद फाइनली उसे क्या कर लेंगे, फिल्टर कर लेंगे अगर सोल्यूशन मेरा क्लियर नहीं है तो। ठीक है, याद हो गया होगा अब तो ऐसी, गुड। इतना भी लिख के आ जाओगे ना बेटा, तीन नंबर में ढाई नंबर बड़े आराम से मिलेंगे। पैकेजिंग ऑफ elixir, अब पैकेजिंग हम समझ सकते हैं उसके अंदर अल्कोहल भी है और क्या क्या है, वाटर भी है। तो elixir should be packed in glass और plastic container as selected based on the requirement. जैसा उसको रिक्वायरमेंट है, जिस टाइप से हमने उसे बनाया है, अल्कोहल की मात्रा कम है कि ज़्यादा है, तो हम ग्लास या प्लास्टिक कंटेनर में उसको हम लोग स्टोर करते हैं। Due to volatile nature of some components of elixirs, उसके अंदर जो कुछ कंपोनेंट्स है वो कैसे हैं, वोलेटाइल हैं, उड़ जाते हैं, ठीक है। Elixir should be packed in tight container, उसको हम लोग को हमेशा कैसे रखना है, टाइट रखना है, and not stored at high temperature. Alcohol होता है तो हाई टेम्परेचर पे उसे हमें नहीं रखना है। तो यही तुम्हारे बेटे छोटे छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं कि which of the following formulation can not be stored on high temperature, elixir, ठीक है ना। स्टोरेज की बात करें, it should be dispensed in narrow mouthed screw capped, है ना, पतला ऐसा रहना चाहिए, जैसे कि ऐसी बोतल है तो यहाँ पर स्क्रू रहता है इस तरह से, जिससे कि कैप लग सके यहाँ पर। नैरो माउथेड, मुंह पतला होगा, screw cap, colourless plain बोतल, बोतल का कोई कलर नहीं होना चाहिए, ठीक है। Do not store above 40 degree centigrade, obviously बात है हाई टेम्परेचर नहीं चाहिए, तो 40 डिग्री के ऊपर हमें इसे स्टोर नहीं करना है। क्लियर है बातें? ओके, तो ये चैप्टर अपना खत्म हो गया। तो ये अपना एक छोटू मोटू सा लेक्चर था elixir, जो कि क्या हो गया है, फिनिश हो गया है। तो ध्यान रखना बेटा, रिवीजन और जो बीच में कुछ कुछ खास खास बातें बता रहा हूँ, वहां से तुम्हारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उठने की संभावना बहुत ज्यादा है, उन पे फोकस करते रहना। बात बाकी समझ लो, समझने के बाद उसको मन से मतलब खुद की लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। बच्चों को कई बार रहता है सर खुद की लैंग्वेज लिख सकते हैं क्या, तो यस खुद की लैंग्वेज लिख सकते हैं। बात बाकी पीडीएफ का लिंक, लिंक इसके नीचे मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आता है, ये अपना मस्त शानदार सा ऐप है, और प्रैक्टिस करनी है तो ऐप की हेल्प ले सकते हो, इसके थ्रू प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है।
बाद बाकी सबसे जरूरी चीज पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.